दोस्तों, Bigg Boss OTT का इस बार का Weekend Ka Vaar एपिसोड यानी कि आज सैटरडे Weekend Ka Vaar एपिसोड जो है वो बेहद ही धमाकेदार होगा, क्योंकि आज के एपिसोड के दौरान कई कंटेस्टेंट को कई बड़ी खुशियां मिलने वाली है तो कुछ कंटेस्टेंट खून के आंसू रोते हुए दिखाई देंगे। बात कर रहे हैं यहाँ पर चंद्रिका की, तो चंद्रिका दीक्षित को इस बार बुरी तरीके से Anil Kapoor जो है अपने अंदाज में एक्सपोज करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, जिस तरीके से वो अपने ही दोस्तों के पीठ पीछे खंजर घोंपती है, कहीं ना कहीं उस हरकत से अब मेकर्स भी काफ़ी परेशान हो चुके हैं और जाते जाते वो चंद्रिका दीक्षित को ऐसी कड़ी फटकार लगाएंगे कि चंद्रिका आज खून के आंसू रोएगी। जी हाँ दोस्तों, चंद्रिका का एविक्शन तो होने ही वाला है, लेकिन एविक्शन इतनी आसानी से नहीं करने वाले मेकर्स। पहले उसे बुरी तरीके से बेइज्जत करेंगे, उसकी असली हकीकत जो है वो घर वालों के सामने और जनता के सामने लेकर आएंगे और उसके बाद उसे बाइज्जत, बाइज्जत तो नहीं कह सकते, बाइज्जत तो बिल्कुल भी नहीं करेंगे उसे, उसको मतलब बुरी तरीके से जलील करने के बाद बिग बॉस के घर के बाहर धकल देने, धक्का देने वाले हैं। दरअसल होगा कुछ यूँ कि यहाँ पर जो है चंद्रिका दीक्षित को बताएंगे कि तुम्हारा इस घर के अंदर वजूद ही क्या है, तुम्हारा खुद का तो कोई मुद्दा होता नहीं है, हमेशा दूसरों के मुद्दे को तुम अपना मुद्दा बनाती हो। घर के अंदर कोई भी टॉपिक चल रहा होगा उसको किसी न किसी तरीके से घुमा फिरा के अपने ऊपर ले आओगी और फिर उस बात को इतना खींचोगी, इतना खींचोगी कि सामने वाले बुरी तरीके से परेशान क्यों ना हो जाएं। अभी दीपक के लिए भी तुमने खुद का, दीपक का जो मुद्दा था वो भी तुमने खुद का बना लिया था। शिवानी है जो दीपक को कुछ कहती है, मस्ती में कहती है, उसके कहने का अंदाज वही है, दीपक को बुरा नहीं लगता, लेकिन तुम्हें वो बात इतनी बुरी लग जाती है, तुम उस बात को जो है बतंगड़ बना देती हो और शिवानी की बुराइयां करने लगती हो, और तुम अपने ही दोस्तों के लिए इतनी बुराइयां कैसे कर सकती हो। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो है दोस्ती में जिस तरीके से चंद्रिका धोखा देती है, दोस्ती में दगा करती है, कहीं ना कहीं वो हरकत मेकर्स ने पकड़ ली है और यहाँ पर जो है चंद्रिका को बुरी तरीके से एक्सपोज किया जाएगा। यहाँ तक कि चंद्रिका दीक्षित को तो आज सफाई देने का मौका तक नहीं मिलेगा। और इस दौरान जो है चंद्रिका फूट फूट कर रोते हुए दिखाई देने वाली है। तो वहीं दूसरी ओर अरमान मलिक पहली बार जो, जो है यहाँ पर शिवानी का साथ देंगे और कहीं ना कहीं शिवानी के लिए स्टैंड लेंगे और चंद्रिका की फटकार लगाने में अरमान भी कोई भी कसर बाकी नहीं छोड़ेंगे। फिलहाल दोस्तों, आप इस धमाकेदार सीन को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट में जरूर बताएं। लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए।